मेरे यूटीब कम्यूनिटी, फेस्बुक और इंस्टाग्राम पे और्किट के पिक्स ने आपको ज़रूर एंस्पायर क्या होगा अपने गार्डन में और्किट करने के लिए और आप मेंसे कई ने और्किट पर्चस भी कर लिया होगा और अब आप ये सोच रहोंगे कि इसकी देख भाल कैसे करें सच बताओं तो और्किट का खयाल रखना काफी आसान है बस आपको तीन चीजों को ध्यान में रखना पड़ेगा पहला फर्टिलाइजर दूसरा पॉटिंग मिक्स और तीसरा सही वाटरिंग तीनों पर मैं डीटिल में बात करूंगी लेकिन इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ फर्टिलाइजर के बारे में बताऊंगी पार्ट 2 में potting mix रहेगा और पार्ट 3 में watering चलिए फिर इस वीडियो में fertilizer पे detail में बात कर लेते हैं चाहे आपके पास कोई भी orchid हो अभी जो मैं fertilizer schedule आपको बताने वाली हूँ आप वो follow कर सकते हैं लेकिन हाँ आपको orchid को दो section में divide करना होगा एक तो वैसे orchid जो mature हो गए हैं और अब blooming size के हैं जो flower दे सकते हैं और दूसरे ऐसे orchid जो अभी छोटे हैं और जिनने अभी growth की जरुवत हैं और एक या दो साल बाद ही उसमें flower आएगा दोनों तरह के orchid का fertilizer अलग हो जाएगा इसलिए बस आपको इस बात का ध्यान रखना है मेरे पास कई सारे तरह के orchid हैं और बहुत सारे species के orchid अभी blooming पे हैं जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं दो phalaenopsis, एक white है और एक pink है जो भी flower दे रहा है orchidium में भी flower आया हुआ है इसके अलाबा dandrovium जो white color का है जसमें मैंने detail वीडियो भी किया है उसमें अभी flower नहीं आया है लेकिन birds आ गए हैं arides odorata में भी flower birds आ गए हैं ऐसे जितने भी blooming size के orchid हैं उसमें आपको कम nitrogen लेकिन high phosphorus और potassium वाला fertilizer देना है जैसे कि मेरे पास यह bloom axel है इसका जो fertilizer ratio है वो 10, 27, 27 है मतलब nitrogen का ratio 10 है phosphorus और potassium का 27, 27 है और इसमें added micronutrients भी है और इसलिए एक fertilizer sufficient होगा orchid के लिए अगर आपके पास ऐसा fertilizer नहीं है तो आप कोई ऐसा NPK खरीद लीजे जिसमें nitrogen कम हो, phosphorus जादा हो और potassium जादा हो और साथ में आप उसके seaweed solution यूज़ कर सकते है micronutrients के लिए वैसे इस तरह के added micronutrients वाले fertilizer भी orchid के लिए special जो होते है वो आसानी से online मिल जाते है मैं कुछ purchase link नीचे वीडियो description में डाल दूँगी आप उससे check कर सकते हैं और purchase कर सकते हैं और जो छोटे orchid हैं जिन्हें अभी blooming में एक यादेर साल और हैं उनमें आप ज्यादा nitrogen और कम phosphorus और potassium वाला fertilizer दीजें जैसे कि यह आप देख सकते हैं इसमें जो ratio है वो 30-10-10 का है मतलब nitrogen इसमें काफी जादा है 30 और phosphorus और potassium कम है और इसमें भी added micronutrients हैं इसलिए आपको कोई भी दूसरे fertilizer की जरुवत नहीं है बस यह fertilizer sufficient होगा आपके छोटे orchid plant के लिए अब बात करते हैं orchid में fertilizer कब डालना है और कैसे डालना है एक बात आपको धियान में रखना होगा week dose weekly orchid में आप हर सपता fertilizer डालिए और एकदम थोड़ा थोड़ा और कैसे डालना है चलिए मैं आपको बताते हूँ इसके लिए आप एक टब ले लीजिए या एक ट्रे जिसमें भी आप solution बना सके ट्रे में आपको पहले तो फर्टिलाइजर डालना है मैं छोटे प्लांट को फर्टिलाइज करने वाली हूँ और इसलिए मैं थर्टी टें टेंड वाला ले रही हूँ मैंने एक टी स्पून फर्टिलाइजर इस ट्रे में डाला है और अब मैं इसमें पानी डाल दूँगी ट्रे को लगबग हाफ फील करूँगी ज्यादा फील मत करिए मतलब धाई लीटर पानी में डाल रही हूँ और फर्टिलाइजर को 20 मिनट तक ऐसे ही रहने देंगे ताकि फर्टिलाइजर पानी में अच्छा से घुल जाए 20 मिनट बाद आप अपने और्किट के पॉट को टब में डुबा दीजे जिसी की रूट जो है अच्छा से सोख हो जाए पानी में 15 मिनट के लिए आपको प्लांट को पानी में रखना है और उसके बाद अपने प्लांट को निकाल लीजे और दूसरे प्लांट को रख दीजे इसी तरीके से आप अपने ब्लूमिंग साइज के और्किट को भी फर्टिलाइजर दे सकते हैं यह सबसे बैस तरीका है जो आप और्किड में अगर फॉलो करेंगे तो आपके और्किड कभी भी खराब नहीं होंगे ग्राउंड और्किड अगर आपने जमीन में लगा रखा है तो मग से यही फर्टिलाइजर सॉल्यूशन आप अपने ग्राउंड और्किड के पौधि में भी दे सकते हैं और ये fertilizer solution आप अपने किसी भी flowering plant में दे सकते हैं ये था एक आसान fertilizer dose आपके orchid के लिए आप अपने सारे orchid species में इससे follow कर सकते हैं मैं इसे ही follow करती हूँ और आप result देख सकते हैं आशा करती हूँ मेरा ये video आपको जरूर मदद करेगा orchid को grow करने में मैं Sunday को orchid potting mix पर वीडियो करूँगी और next Thursday और किड के watering pattern और अलग-अलग care instruction पर वीडियो करूँगी बस आप हमारे साथ बने रहेगा और वीडियो मिस ना हो इसके लिए subscribe बटन के बगल वाला bell icon जरूर प्रेस कर दीजे इसे आपको सारे वीडियो की notification तुरंत मिल जाएंगे फिर मिलती हो फ्रेंट्स अपने अगले वीडियो में अपना खाया रखेगा और अपने plants का भी Bye friends, stick your happy gardening, greener, healthy earth, happier Prakritis Gardens signing off